हेलो फ्रेंड, आज की वीडियो में हम सीखेंगे ब्यूटीफुल लटकन बनाना। तो ये मेरा फैब्रिक है, इसकी लंबाई और चौड़ाई यहाँ पर हम देख लेते हैं। तो हमने यहाँ पर लंबाई और चौड़ाई फाइव फाइव इंच लिया है और इस तरह से हमने यहाँ पर टू पीस में कट किया है। इसको सबसे पहले हम इस तरह से फोल्ड कर ले रहे हैं। उसके बाद एक बार फिर से हम इसे फोल्ड करेंगे और कॉर्नर से जिधर हमारा खुला हुआ भाग है वहाँ से हम सिलाई लगाते हुए जा रहे हैं। अब हमें दूसरा कॉर्नर ले लेना है और उसे हमें सेंटर पे रखना है। जैसे कि आप वीडियो में देख रहे होंगे इसी तरह आपको सेंटर पे रख लेना है और हम इसे एक पतंग की तरह सिलाई लगा रहे हैं। दूसरे वाले पल्ले को भी सेम हम इसी तरह ही सिलाई लगाएंगे यहाँ पर। तो आप वीडियो में देख पा रहे होंगे मैं एक साइड से सिलाई लगाते हुए जा रही हूँ और दूसरा साइड का कॉर्नर भी हम सेंटर में रखते हुए सुई अंदर की तरफ रहेगा और यहाँ से हम इसे घुमा लेंगे और ये जो हमारी सिलाई है वो लग चुकी है। धागे कट कर लेंगे और यहाँ पर थोड़ा सा जो एक्स्ट्रा कपड़ा निकला हुआ है उसे भी हम कट करके बराबर कर लेते हैं। दोनों पल्ले का हमने कट कर लेना है। हमने यहाँ पर कट कर लिया है। अभी हमें ले लेना है डोरी। तो मैं यहाँ पर रेडीमेड डोरी ले रही हूँ और इसे आप बिल्कुल सेंटर पे रखेंगे। आप देख रहे होंगे इस तरह से बिल्कुल सेंटर पे आपको रखना है और फोल्ड करते हुए यहाँ हम कॉर्नर से सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे। जैसे हम नॉर्मल लटकन बनाते हैं बस वैसे ही आपको रख के यहाँ पर सिलाई करना है। एक बार फिर मैं आपको बता रही हूँ। तो देखिए इसको हम इस तरह से सेंटर पे रख के फोल्ड करेंगे और यहाँ पर हम सिलाई लगा देंगे। तो इस तरह से हमने ये दोनों जो लटकन है उस पर सिलाई लगा लिया है यहाँ पर। अब इसे मैं सीधा करके दिखाती हूँ। तो इस तरह से हमें इसे सीधा कर लेना है और ये हमारा जो लटकन है वो बन के रेडी हो जाएगा। हम इसे ब्लाउज़ पे, सूट पे बना के लगा सकते हैं, क्योंकि अगर आप सिलाई करते हैं तो अलग-अलग प्रकार का लटकन बनाएंगे तो उसे ब्लाउज़ का, सूट का जो लुक है वो भी काफ़ी अच्छा आता है। तो ये आज का मेरा छोटा सा वीडियो था। अगर पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। Thank you, thank you so much.